हेलो भाई, welcome back to the channel. आज मैं आपको दिखाने और बताने वाला हूँ कि Kia Seltos 2021 में जो एच टी ई से लेकर के जी टी एक्स प्लस के बीच वेरिएंट के बीच में जो जो चेंजेस हुए हैं किस वेरिएंट में और प्राइस कितना हाइक हुआ है, सब कुछ डिटेल में आज बताने वाला हूँ। तो वीडियो में बने रहो। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जो सबसे पहला जो वेरिएंट है जिसमें चेंज हुआ है तो वो है Kia Seltos का H T E base model. मतलब देख सकते हो, ये जो आप स्क्रीन पे देख रहे हो यही है बेस मॉडल। इसके बोनेट पे लोगो चेंज हुआ है, मतलब व्हील कैप्स पे जो जो व्हील कैप्स आते हैं इसके अंदर, और स्टीयरिंग के ऊपर भी लोगो चेंज हो चुका है। मतलब मेनली इस वाले वेरिएंट के अंदर किया ने केवल सिर्फ लोगो ही चेंज किया है, जो कि आप अपने स्क्रीन के ऊपर इस समय देख सकते हो। और किया ने सेल्टॉस मॉडल के अंदर एक नया वेरिएंट भी इंट्रोड्यूस करा है इस बार, जो कि मैं आगे चल के वीडियो के अंदर दिखाने वाला हूँ वो वेरिएंट कौन सा है और क्या फीचर है उस वेरिएंट के अंदर। सबसे पहले इस वीडियो में देख लो Kia Seltos का जो बेस वेरिएंट है, Kia Seltos HTE, जिसके अंदर इंफोटेनमेंट सिस्टम नहीं आता है, एक छोटी सी टी एफ टी डिस्प्ले दे रखी है, तो वो वेरिएंट है ये बेस मॉडल, जिसमें कि सिर्फ लोगो का ही चेंज हुआ है और इस मॉडल के अंदर कोई भी चेंजेस नहीं हुए हैं।
और बात करूँ अगर सेकंड अपडेट की तो वो सेल्टॉस में हुआ है जो सोनेट के अंदर आता था पहले, सेल्टॉस के अंदर नहीं। सिक्स I M T transmission, देखो जैसे ये है ना I am T के अंदर मतलब गियर बॉक्स है सिक्स, बट इसमें क्लच मिसिंग है, ये ब्रेक है, ये एक्सेलरेटर है, क्लच नहीं है। तो यही सेम मतलब six I M T one point five के अंदर, ये मतलब सेल्टॉस के अंदर वन पॉइंट फाइव लीटर के आएगा पेट्रोल के अंदर, और सोनेट के अंदर आता है one point zero turbo I M T के अंदर। तो यही वेरिएंट सेम अब सेल्टॉस के अंदर भी किया ने ऐड कर दिया है, तो ये भी एक अच्छी बात है। और ये फीचर सिर्फ एच टी के वेरिएंट के अंदर मिलेगा और कोई वेरिएंट के अंदर ये फीचर सिक्स I am T वाला और किसी वेरिएंट के अंदर ये नहीं आने वाला है।
जैसा कि फोटो में देख सकते हो क्लच नहीं है, ब्रेक है, एक्सेलेरेटर है, ये है सिक्स I M T smart.
और जो नेक्स्ट फीचर एच टी के वेरिएंट के अंदर ऐड हुआ है वो एट इंच का टच स्क्रीन सिस्टम तो आता था, बट उसके अंदर वायरलेस फोन प्रोजेक्शन भी अब ऐड हो चुका है। तो अब ये दो फीचर ऐड हुए हैं एच टी के वेरिएंट के अंदर। और थर्ड जो मेजर अपडेट हुआ है वो हुआ है H T K plus variant के अंदर। इसके अंदर ऐड हो गया है अब सनरूफ, इलेक्ट्रिक सनरूफ जो आता था एच टी एक्स वेरिएंट के अंदर से, अब वो H T K plus variant के अंदर भी आना स्टार्ट हो चुका है। और जो अपडेट हुआ है वो हो गया है रिमोट इंजन स्टार्ट स्टॉप, क्योंकि मैं दिखा देता हूँ एक मिनट, इस तरीके की आएगी तो इसमें लॉक अनलॉक और ये होल्ड रहेगा। इसको होल्ड करके, जैसा कि मैं पहले वीडियो में बता चुका हूँ, इसको होल्ड करके अब आप अपना गाड़ी को स्टार्ट कर सकते हो रिमोट से। ये H T K plus variant से स्टार्ट हो जाएगा। और उसके अंदर अब प्रीमियम बेज सीट भी ऐड हो चुकी है एच टी के प्लस वेरिएंट के अंदर।
अब जो अगला चेंज हुआ है वो H T K plus variant के अंदर fully automatic climate control A C भी ऐड कर दिया गया है एच टी के प्लस वेरिएंट के अंदर। और इलेक्ट्रिक सनरूफ जो एच टी एक्स वेरिएंट के अंदर सेल्टॉस से आना स्टार्ट होता था, अब वो H T K plus variant के अंदर से ही आना स्टार्ट हो जाएगा। और अगर इसकी प्राइस की बात करें H T K plus variant के अंदर, तो इसकी I am T की प्राइस रहेगी twelve point one nine lakhs ex showroom all India.
और जो नेक्स्ट मेजर अपडेट हुआ है वो हुआ है एच टी एक्स वेरिएंट के अंदर। इसके अंदर काफ़ी सारे फीचर ऐड हो गए हैं, जैसे कि वॉइस कमांड भी इसके अंदर ऐड हो चुका है, E S C, hill start assist, ये सब फीचर, जैसे कि हेलो किया बोल करके अब आप सनरूफ ओपन कर सकते हो, विंडो डाउन अप कर सकते हो। और इसके अंदर एक और फीचर ऐड हुआ है, वो है
Smart virus protection, smart air purifier, ये भी अब एच टी एक्स वेरिएंट से आना स्टार्ट हो जाएगा। और एच टी एक्स वेरिएंट के अंदर जो जरूरी फीचर्स ऐड किए गए हैं उनमें से H S A, hill start assist, V S M, vehicle stability management और ब्रेक असिस्ट जैसे इंपॉर्टेंट फीचर्स अब एच टी एक्स वेरिएंट से आना स्टार्ट हो जाएंगे। और इसके अंदर ई एस सी यानी कि इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी कंट्रोल जैसा फीचर्स भी अब एच टी एक्स वेरिएंट के अंदर ऐड कर दिया गया है। और एच टी एक्स वेरिएंट की अगर प्राइस की बात करूं तो 13.65 लाख से लेकर के 14.75 लाख तक एक्स शोरूम ये ऑल इंडिया रहने वाला है। और इसकी ऑन रोड प्राइस हर स्टेट वाइज डिफरेंट रहने वाली है। और किया ने सेल्टॉस रेंज के अंदर एक नया वेरिएंट भी ऐड किया है जिसका नाम रहेगा जी टी एक्स ऑप्शनल, जो कि 1.4 टर्बो पेट्रोल के अंदर रहेगा, जो कि मैनुअल ट्रांसमिशन के अंदर आएगा। अगर इसकी प्राइस रेंज की बात करें तो ये स्टार्टिंग प्राइस रहेगी इसकी 15.35 लाख एक्स शोरूम ऑल इंडिया, जिसमें कि 1.4 लीटर का टर्बो चार्ज इंजन रहेगा, जो कि सिर्फ मैनुअल ट्रांसमिशन के अंदर आएगी और कोई भी इसमें ट्रांसमिशन अवेलेबल नहीं रहेगा।
और जो नेक्स्ट अपडेट हुआ है वो हुआ है H T X plus variant के अंदर। उसके अंदर ज़्यादा कुछ भी अपडेट नहीं हुआ है, बस लेदराइट ब्राउन सीट्स जो आती थी वो उसके अंदर ऐड कर दी गई हैं और उसके अंदर बाकी जो फीचर्स रहें वो सारे सेम रहेंगे।
और जो नेक्स्ट अपडेट हुआ है वो हुआ है सेल्टॉस के G T X plus variant के अंदर। अब उसके अंदर ऐड कर दिए गए हैं पैडल शिफ्टर्स, और ये पैडल शिफ्टर्स सिर्फ ऑटोमेटिक वेरिएंट के अंदर आएंगे और किसी वेरिएंट के अंदर पैडल शिफ्टर अवेलेबल नहीं रहेगा।
तो यही सब थे कुछ मेजर डिफरेंसेस जो कि Kia Seltos base model H T E से लेकर के G T X plus optional तक जो हुए हैं वो मैंने वीडियो के अंदर बता दिया है। और आपको प्राइस लिस्ट देखनी है तो वीडियो में बने रहो, लास्ट में मैंने प्राइस लिस्ट भी ऐड की हुई है, अब उसको देख सकते हो। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो please like the video and subscribe the channel. अगर आपको कोई और भी क्वेरी हो तो आप कमेंट्स में उसको पूछ सकते हो, मैं उसका जवाब देने की पूरी कोशिश करूँगा। चलो, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो please like the video and subscribe the channel. मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।